हेलो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम लोग vegetative propagation का क्या एडवांटेज है उसके बारे में पढ़ेंगे। The plants generated from vegetative propagation require less time to grow. Less time to grow means जो सीड वाले प्लांट हुए, मीन्स सीड से जो प्लांट हम लोग निकालेंगे तो उसमें सीडलिंग होगा, उसके बाद फिर प्लांट्स का ग्रोथ होगा, फिर वो डेवलप करेगा, तब उसमें फ्लावर आएगा, फ्रूट आएगा। तो ये टाइम जो होता है इसका बचत होता है vegetative propagation में। सपोज करते हैं एक रोज़ के स्टीम को से हम लोगों को रोज़ प्लांट बनाना है, तो रोज़ स्टीम को हम लोग सॉइल में लगाते हैं, कुछ दिनों के बाद उससे रूट आ जाता है और इस तरह जो है हम लोगों को न्यू प्लांट मिल जाता है। तो इस तरह जो है टाइम जो है बहुत कम लगता है हम लोगों को न्यू प्लांट के लिए। Plants are genetically similar. Plants जो होता है वो जेनेटिकली सिमिलर होता है और क्वालिटी जो होता है प्लांट्स का, मीन्स उससे जो फ्रूट आया वो क्वालिटी भी मेंटेन रहता है। और vegetative propagation is cheaper and easier method, means vegetative propagation जो होता है बहुत ज़्यादा खर्चीला नहीं होता है और बहुत ही आसान तरीका होता है। और इससे हम लोग बेस्ट क्वालिटी ऑफ फ्रूट्स या फिर फ्लावर, मतलब कलरफुल फ्लावर, ये सब हम लोग बनाते हैं। तो ये सारे जो एडवांटेज हैं vegetative propagation के। Thank you.